अगर आपने अभी तक मौर्य शासक परिवार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अगली जानकारी आपको अगला नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
सत्यमेव जयते जय जय भारत, जय मौर्यवंश, अखंड भारत। जय श्री चंद्रगुप्त मौर्यवंश, जय श्री बिंदुसार मौर्यवंश, जय श्री आचार्य विष्णुगुप्त मौर्य, आचार्य चाणक्य की। नमस्कार मित्रों, आज आपके लिए एक बहुत ही उत्साह से भरा कविता लेके आया हूँ, जिसको हमारे माननीय श्री श्रवण कुमार मौर्य जी, जो हमारे संगठन विश्व मौर्य परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, माननीय श्रवण कुमार मौर्य जी की कलम से यह कविता है। आप लोग सुनिए, आपको कैसा लगा और इस कविता से क्या सीख मिली, कितना उत्साह मिला और जो है कि इसी प्रकार का और आता रहे तो आप लोग सपोर्ट कीजिए और हमें उम्मीद है कि आप लोग सुनने के बाद इसे इग्नोर नहीं करेंगे, इस पर अमल ज़रूर करेंगे। चलिए देरी ना करते हुए हम शुरू करते हैं। श्रवण कुमार मौर्य हरदोई, जय हो चंद्रगुप्त मौर्य वंश की। विश्व मौर्य परिषद प्रवक्ता श्रवण कुमार मौर्य हरदोई। विश्व मौर्य परिषद एकता के बल पर हम सब हर ताकत से टकराएंगे। विश्व मौर्य परिषद हर भ्रष्टाचारी से, हर बलात्कारी से, हर आफत से टकराएंगे। विश्व मौर्य परिषद को जितना ही दमन किया तुमने, उतना ही शेर हुए हैं हम। विश्व मौर्य परिषद जालिम पंजे से लड़ लड़कर कुछ और दिलेर हुए हैं हम। सुनो विरोधियों, चाहे काले कानूनों का अंबार लगाए जाओ तुम, विश्व मौर्य परिषद जुल्मो सितम की ताकत से घबराकर और शेर हुए हैं हम। तुम विरोधी गण जितना विश्व मौर्य परिषद को दबाओगे, हम उतना ही आगे बढ़ते जाएंगे। विश्व मौर्य परिषद हर आंधी से, हर तूफान से, हर आफत से टकराएंगे। जब तक मानव द्वारा मानव का लहू पीना जारी है, तब तक बदनाम कैलेंडर में शोषण का महीना जारी है। जब तक हत्यारे राजमहल सुख के सपने में डूबे हैं, जब तक जनता का अधनंगे अधभूखे जीना जारी है, तब तक हम विश्व मौर्य परिषद के नारे से धरती आकाश गुजाएंगे। विश्व मौर्य परिषद हर आंधी से, हर तूफान से, हर आफत से टकराएंगे। सुन लो विरोधियों, तुम बीती हुई कहानी हो, अब अगला जमाना विश्व मौर्य परिषद का है। सुनो विरोधियों, तुम एक भयानक सपना थे, ये भोर सुहाना अपना है। जो कुछ भी दिखाई देता है, जो कुछ भी सुनाई देता है, उसमें से तुम्हारा कुछ भी नहीं, वो सारा फसाना अपना है। विश्व मौर्य परिषद वो दरिया झूम उठे हैं, तिनको से टाले न जाएंगे। हर आंधी से, हर तूफानों से, हर आफत से विश्व मौर्य परिषद टकराएंगे। मित्रों, ये विश्व मौर्य परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता माननीय श्री श्रवण कुमार मौर्य जी के लेख हैं, उन्हीं के द्वारा रचित यह कविता है। हम चाहते हैं कि सभी लोग कलमकार बने। कलमकार वो कलम की वो ताकत होती है कि जहाँ पर कोई ताकत काम नहीं करती है, वहाँ एक कलम, एक पेन की ताकत काम आती है। सभी लोग कलमकार बनिए।
सूरवीर योद्धा बनिए, विचारवान बनिए, शिक्षित बनिए और हाँ, शिक्षित के साथ साथ संस्कारी और संगठित होना भी सीखिए, तभी यह देश और समाज सुरक्षित रह सकता है। और सर्वप्रथम देश को समर्पित, राष्ट्र को समर्पित होकर कार्य कीजिए, क्योंकि जब देश।